हेलो एवरीवन, आप में से काफ़ी साथियों का एक सवाल आ रहा है, जब आप दिल्ली D.El.Ed का एंट्रेंस एप्लीकेशन फॉर्म fill कर रहे हैं तो तो ये सवाल आ रहा है कि सर दिल्ली D.El.Ed के फॉर्म में ट्वेल्थ बेसिस पर जो प्रोस्पेक्टस में गिवन है उसमें पाँच बेस्ट मार्क्स सब्जेक्ट भर सकते हैं, तो क्या हम एडिशनल सब्जेक्ट डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते? तो आइए इसके बारे में ही आज मैं इसको आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए ये बहुत अच्छा सवाल है आपका और ये प्रोस्पेक्टस में भी आपको बताया हुआ है। तो देखिए प्रोस्पेक्टस में ये बताया हुआ है, जो इन्होंने क्वेश्चन भी टाइप किया है। तो देखिए यहाँ पर देखिए इसमें लिखा हुआ है कि सीबीएसई ने 50% तो आपके एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। और अगर हम बात करें, अगर आप कैलकुलेट कर रहे हो अपनी परसेंटेज, तो टेन प्लस टू जो मतलब ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन सीबीएसई के हुए हैं उसमें बेस्ट फाइव सब्जेक्ट आप कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी कि बेस्ट फाइव कोई भी ले सकते हो, लेकिन एक लैंग्वेज को इंक्लूड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब कैसे, देखो इसके लिए मैंने एक सैंपल आपका लिया हुआ है। जैसे मान लीजिए ये आपका ट्वेल्थ का रिजल्ट है, ठीक है, देखिए स्क्रीन पर, ठीक है। अब इसको अच्छे से समझना है। अब नाम मैंने हटा दिया है, देखिए इंग्लिश में इनके 71 है और हिंदी इलेक्टिव में 85, हिस्ट्री में 89, पॉलिटिकल साइंस में 85, इकोनॉमिक्स में 75 और फिजिकल एजुकेशन में क्या है आपका 80 है, ठीक है, क्लियर। तो अब तुम देख पा रहे हो फिजिकल एजुकेशन क्या है, एक एडिशनल सब्जेक्ट है, जबकि उसमें क्या बताया हुआ है कि बेस्ट फाइव आप क्या कर सकते हो प्रोस्पेक्टस में कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन वन लैंग्वेज क्या है कंसीडर करनी पड़ेगी आपको। अब देखिए यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश आपने यानी कि दो लैंग्वेज पढ़ी हुई हैं, तो अगर आप इस फिजिकल एजुकेशन को यानी कि जो एडिशनल सब्जेक्ट है आपका और इसको आप एड ऑन कर रहे हो, ठीक है, यानी कि आप ऐड कर रहे हो, ज्वाइन कर रहे हो, तो आपको क्या करना है, मान लीजिए इंग्लिश में आपके नंबर कम है तो इसको हटा दीजिए और ये आपके बेस्ट फाइव हो गए, one one two three four और फाइव। तो इन बेस्ट फाइव के क्या कर सकते हो आप परसेंटेज या ये सब्जेक्ट आप वहां पर fill कर सकते हो, ध्यान रखना है। अब किसी के ऐसे भी हो सकते हैं कि भाई इंग्लिश में ज्यादा हो और हिंदी में कम हो, तो भाई आप हिंदी को हटाकर इंग्लिश को ऐड ऑन कर सकते हैं, यानी कि एक लैंग्वेज को क्या है आपको जरूर कंसीडर करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको बेस्ट फाइव क्या है कैलकुलेट करना है और मैं आशा करता हूं आपको समझ आ चुका होगा। एडिशनल आप ले सकते हो सिर्फ किसकी जगह पर, एक लैंग्वेज की जगह पर ले सकते हैं। तो जिस भी लैंग्वेज में आपके मार्क्स कम या ज़्यादा हो रहे हैं उसको आपको देख लेना है, ठीक है, कि कौन सा आपको ऐड करना है कौन सा नहीं करना है। तो आशा करता हूं ये जो सवाल आ रहा था आपका वो क्लियर हो चुका होगा। तो आप मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और D.el.ed Entrance Exam की कम समय में तैयारी करनी है तो आप हमारे नोट्स और वीडियो कोर्स को ले सकते हो। Thank you for watching.